आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
दोस्तों, हमारे सामने प्रश्न दिया गया है कि दर्शाइए कि वृत्त x वर्ग धन वाई वर्ग ऋण चौदह एक्स ऋण दस वाई धन अंठावन बराबर शून्य तथा x वर्ग धन वाई वर्ग ऋण दो एक्स धन छह वाई ऋण छब्बीस बराबर शून्य एक दूसरे को बाह्यतः स्पर्श करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर वृत्त का व्यापक समीकरण हम लिख लेते हैं। तो जैसा कि हम जानते हैं, वृत्त का व्यापक समीकरण होता है x वर्ग धन वाई वर्ग धन दो जी एक्स धन दो एफ वाई धन सी बराबर शून्य, जहाँ केंद्र हमारा होता है सी, जिसका निर्देशांक ऋण जी ऋण एफ तथा त्रिज्या यहाँ पे होता है आर बराबर होगा करनी में जी वर्ग धन एफ वर्ग ऋण सी। तो यहाँ से हमारे पास जो व्यापक समीकरण हमने लिखा, इसे समीकरण पहला, दिए गए वृत्तों के समीकरण को क्रमशः दूसरा व तीसरा हम लिख लेंगे। दोस्तों, यहाँ पर यदि हम बात करें बाह्यतः स्पर्श करने की बात कर रहे हैं, तो यदि हमारे पास कोई दो वृत्त कुछ इस प्रकार से हैं जो एक दूसरे को बाह्यतः स्पर्श करते हैं और उनके केंद्र यदि हम क्रमशः C1 व C2 माने तथा उनकी त्रिज्याएं हम क्रमशः R1 व R2 मान लें, तो बाह्यतः स्पर्श करने के लिए इनके बीच संबंध क्या होता है? बाह्यतः स्पर्श करने के लिए हम लिखेंगे यदि बाह्यतः स्पर्श करें तब तब यहाँ से हमारे पास होता है C1 C2 के मध्य दूरी बराबर R1 धन R2, दोनों त्रिज्याओं का योग, यह हमारे पास संबंध होता है। तो ये मान निकालने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम सबसे पहले तो मान लेंगे माना वृत्त एक व दो, सॉरी यहाँ पे वृत्त तीन, दो व तीन के लिए हम लिखेंगे वृत्त दो व तीन के केंद्र क्रमशः क्रमशः C1 जिसके निर्देशांक हमारे पास ऋण जी वन ऋण एफ वन तथा C2 जिसके निर्देशांक ऋण जी टू एफ टू हैं। तथा यदि हम बात करें त्रिज्याओं की, त्रिज्याएँ R1 व R2 है। तो यहाँ से हम समीकरण समीकरण एक से दो व तीन की तुलना करेंगे। दो व तीन की तुलना करने पर तो यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा? यहाँ से हम देख सकते हैं, यदि हम तुलना करेंगे, यहाँ से x का गुणांक दो जी, x का गुणांक यहाँ ऋण चौदह है, इसी प्रकार यहाँ y का गुणांक दो एफ़, y का गुणांक ऋण दस है। जैसा कि हमने कहा, यहाँ जी वन जी एफ़ है, इसके केंद्र के निर्देशांक तो यहाँ से हम लिखेंगे दो जी वन बराबर ऋण चौदह, दो एफ़ वन बराबर ऋण दस। दो से भाग देंगे, दो सत्ते चौदह, पुनः दो से भाग देंगे, दो पंचे दस। तो यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा, जी वन का मान ऋण सात व एफ़ वन का मान ऋण पाँच आ जाएगा। इसी प्रकार पुनः तुलना करेंगे तो यहाँ पे x का गुणांक ऋण दो व y का गुणांक छः है। तो हमारे पास दूसरे वृत्त के लिए क्या आ जाएगा, दो जी टू, तो यहाँ से x का गुणांक ऋण दो है बराबर ऋण दो और दो एफ़ टू, इसके लिए y का गुणांक हमारे पास क्या है, छः है। तो यहाँ से हमारे पास दो से दो कट जाएगा, तो जी टू का मान ऋण एक तथा दो से भाग देंगे दो तिया छः, तो एफ़ टू का मान हमारे पास आ गया है तीन। तो इस प्रकार यदि हम देखें केंद्र हमारे पास क्या आ गए, केंद्र के लिए जैसे कि हमने देखा है कि केंद्र क्या होता है, ऋण जी ऋण एफ़ होता है, तो यहाँ ऋण जी वन ऋण एफ़ वन होगा, तो क्या आ जाएगा हमारे पास, ऋण ऋण गुणित ऋण सात करेंगे तो आ जाएगा मान सात, ऋण गुणित ऋण पाँच करेंगे तो आ जाएगा पाँच। इसी प्रकार सी टू की बात करें, ऋण गुणित ऋण एक करेंगे तो मान आ जाएगा एक, ऋण गुणित तीन करेंगे तो आ जाएगा ऋण तीन। तो यहाँ से हमने C one C C two के मान निकाले, जी और एफ़ निकाल के। अब यहाँ पे अचल राशियों की तुलना करें तो एक के लिए अचल राशि अंठावन है, दूसरे के लिए ऋण छब्बीस है। तो इस प्रकार यहाँ से हमारे पास सी वन का मान क्या आ गया है, अंठावन, सी टू के लिए मान है ऋण छब्बीस।
तब यहाँ से जब हम पहली त्रिज्या आर वन निकालेंगे तो क्या आ जाएगा हमारे पास? सात का वर्ग धन पाँच का वर्ग ऋण अंठावन। तो इस प्रकार यहाँ से हल करेंगे, यहाँ से हमारे पास आ जाएगा करनी में सात का वर्ग उनचास, पाँच का वर्ग पच्चीस ऋण अंठावन। तो यहाँ से हल करने पर तो यहाँ से सोलह हमारे पास आ जाएगा। करनी में सोलह जब हम लिखेंगे तो मान कितना आ जाएगा हमारे पास? धन ऋण चार, परंतु यहाँ हम केवल चार लेंगे, क्योंकि यहाँ पे त्रिज्या एक लंबाई होते है, धनात्मक चार लेंगे। इसी प्रकार हम मान निकालेंगे यहाँ पे are to का। तो यहाँ से हम देख सकते हैं, हम यहाँ पे लिखेंगे एक का वर्ग धन ऋण तीन का वर्ग ऋण ऋण छब्बीस। तो are to के लिए हमारे पास आ जाएगा एक का वर्ग एक, ऋण तीन का वर्ग नौ तथा यह हो जाएगा धन छब्बीस। तो जोड़ने पर मान प्राप्त होगा छत्तीस। तो इस प्रकार यहाँ से are to बराबर क्या आ जाएगा, धन ऋण छः आना चाहिए, परंतु सिर्फ़ हम धनात्मक मान लेंगे क्योंकि यहाँ हम त्रिज्या निकाल रहे हैं। तो यहाँ पे चार और छः हमारे पास आ चुका है। अब जैसे कि हमने कहा कि यदि बाह्यता स्पर्श करे तो इस स्थिति में हमारे पास क्या हो जाएगा संबंध, कि दोनों के केंद्रों के मध्य की दूरी जो होगी वो बराबर होनी चाहिए दोनों त्रिज्याओं के योग के। तो यहाँ से हमें यह सिद्ध करना है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, इसका बायां पक्ष ले लेंगे, C1 C2 के मध्य दूरी ले लेंगे। और जैसा कि हम जानते हैं, चूँकि दो बिंदुओं C1 व C2 जिसके निर्देशांक x1 y1 x2 y2 है कि मध्य दूरी C1 C2 बराबर क्या होते हैं, बराबर हो जाएगा। यहाँ पे हम इसे मापांक में लेते हैं करनी में x2 ऋण x1 का वर्ग धन y2 ऋण y1 का वर्ग। तो यहाँ से यदि हम देखें तो x1 y1 की जगह में सात पाँच व x2 y2 की जगह में एक ऋण तीन हमारे पास आया। तो इस प्रकार हम लिख सकते हैं यहाँ करनी में, सॉरी यहाँ पे करनी में हमारे पास आ जाएगा x2 के स्थान पर मान क्या है, x2 का मान है यहाँ पर एक, x1 का मान सात है, तो यह हो जाएगा एक ऋण सात का वर्ग धन, यहाँ पे y2 का मान ऋण तीन है, ऋण तीन, y1 का मान पाँच है तो ऋण पाँच पूरे का वर्ग, यह किसमें आ जाएगा, मापांक में आ जाएगा। तो इस प्रकार यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा, मापांक में करनी में ये हो जाएगा एक ऋण सात तो ऋण छः का वर्ग, ये हो जाएगा छत्तीस, और पाँच तीन आठ, ऋण आठ का वर्ग कितना हो जाएगा चौंसठ।
और यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा करणी में? सौ, करणी सौ का मान धन ऋण दस होगा तो यहाँ पे हम धनात्मक दस मान ले लेंगे। इसी प्रकार यदि हम देखें, हमारे पास दाएँ पक्ष है, दाएँ पक्ष आर वन धन are to के बराबर यह होना चाहिए तो ये आर वन धन are to मान रखेंगे तो आर वन का मान यहाँ देखें चार इकाई, are to का मान छः इकाई है तो यहाँ से आ जाएगा चार धन छः और मान कितना आ गया, दस आ गया। तो दोनों का मान दस आ चुका है, इसलिए हम यहाँ कह सकते हैं लेफ़्ट हैंड साइड जो है वह बराबर हो गया राइट हैंड साइड के, अर्थात केंद्रों के बीच की दूरी जो है त्रिज्याओं के योग के बराबर हो गया। तो हम यहाँ से कह सकते हैं अतः दोनों वृत्त दोनों वृत्त बाह्यतः स्पर्श करते हैं। तो उम्मीद है आप लोग यह सवाल समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।